ये मेरी दुकान है जो <laughs> ठीक है, ये यहाँ पे ये laptop हो गया, ये laptop हो गया, और भी मॉनिटर्स वगैरह हैं, कीबोर्ड्स वगैरह, वो मैं वर्क फ्रॉम होम वाले वीडियोस में दिखाने वाला हूँ कि हाँ गुरु क्या हाल चाल है सबके, स्वागत है नए व्लॉग में। आज का व्लॉग बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। हम लोग इतनी चीज़ें पता करने वाले हैं ना, इस वीडियो अगर तुम लास्ट तक देख लेते हो ना, तुमको पता है क्या क्या पता चलेगा कि laptop कोई भी कोडिंग या कोई भी जर्नी स्टार्ट करने, एडिटिंग वगैरह कुछ भी स्टार्ट करने के लिए क्या हमें बहुत हाई एंड सिस्टम चाहिए, वो मैं बताऊँगा कैसे मैंने स्टार्ट किया, क्या सारी चीज़ें देखी, अपने सारे laptops दिखाने वाला हूँ। बेसिकली मैं सारी चीज़ें दिखाने वाला हूँ कि जब मैंने लाइक जब मैं मैंने अपना कब पहला laptop लिया था, का क्या क्या सीखा उससे, laptop, कंप्यूटर, अपना ये ऑफिस वाला laptop, ये मेरा ये वाला laptop, ये मेरा पहला laptop, सारे laptops की बात करेंगे, क्या क्या specifications है सारे बात करेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहली चीज़, मैंने यहाँ पे सारा लिखा हुआ है, ठीक है, इस पेज में मैं इसलिए नोट डाउन कर लेता हूँ ना, मैं सारी चीज़ें लिख लेता हूँ खुद से ही, because क्या होता है ना, अगर एक साथ नहीं लिखो ना फिर वीडियो में ऐसे होता है कि अरे यार क्या था, फिर कट डालो, सोचो बैठ के, ऐसे नहीं करना है ना, इसी वजह से मैं लिख लिया। तो शुरू करते हैं। पहला मेरा कंप्यूटर मैंने लिया था, वो कंप्यूटर यहाँ पे रखा नहीं है बेसिकली, because वो कंप्यूटर दूसरे रूम में है, तो मैंने निकालना उतना ज़्यादा वो नहीं समझा, because बहुत ज़्यादा मेहनत लग जाती, निकालो रखो, धूल धक्कड़ बहुत कुछ था उसमें, तो ला के रखते भी कहाँ, वैसे ही इमेज बढ़ गया है, ठीक है। पहला कंप्यूटर था, उसमें एक जी बी रैम था, वो मैंने दो हज़ार दस में लिया था, और दो सौ छप्पन जी बी उसमें हार्ड डिस्क था। इंटेल पेंटियम, इंटेल पेंटियम उस समय आता था, अभी भी आता है, कई लोग यूज़ करते ही होंगे, इंटेल पेंटियम प्रोसेसर, ठीक है, जो Intel Pentium, Intel Pentium three, Intel Pentium four, बहुत ढेर सारे प्रोसेसर आते हैं इंटेल पेंटियम के, तो वो प्रोसेसर था बेसिकली, और उसमें एक जी बी रैम, और इस पर्टि-, उस पर्टिकुलर मैंने सिस्टम से ना कितनी चीज़ें सीखी है ना, जो मैंने सीखा हुआ है अपना, लाइक मैं उसमें ना विंडोज़ अलग अलग डालता रहता था, हर एक हफ्ते पे विंडोज़ चेंज कर देता था। दैट इज़ विंडोज़ सेवन उस समय नया नया आया था, तो Windows seven professional, ultimate, home basic, कितने ढेर सारे विंडोज़ थे, वो सारे मैं बना डालता रहता था, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर कंप्यूटर से मैंने काफ़ी चीज़ सीखी है, सॉफ्टवेयर बेसिकली नहीं खाली, उसमें मैंने हार्डवेयर चीज़ें भी सीखी है कि उसका ना जो लाइक सीपीयू था ना, वो पूरा खोल खाल के पूरा देखना क्या क्या कहाँ पे लगा हुआ है, क्या कैसे लगा हुआ है, ठीक है, सी ड्राइव कैसे लगा हुआ है, एस एम पी एस कैसे लगता है, उसके बाद पावर सप्लाई कैसे जाती है, प्रोसेसर कहाँ पे लगता है, रैम कहाँ पे लगता है, हार्ड डिस्क कहाँ पे लगती है, ये सारी चीज़ें मैं उसमें देखता रहता था, ठीक है। उसके बाद मैंने ये वाला laptop लिया जो कि मैंने दो हज़ार बारह में लिया था बेसिकली। ये अपना डेल का laptop है बेसिकली, मैं दिखाता हूँ पहले तो आपको। ये डेल का laptop थोड़ा भारी है, ठीक है, ये पुराना laptop है डेल का, रेड मेरा मरून मतलब ये है, वैसे तो रेड मेरा फेवरेट कलर, उसी से <laughs> रिलेटेड मैंने laptop लिया था, ठीक है। ये laptop बहुत ज़्यादा काम आया है, ठीक है। यहाँ पे सारा ये पीछे उसके specifications है, मैं बताऊँ बेसिकली अभी ये चलता नहीं है, इसकी हालत मैं दिखा देता हूँ। इसका टच पैड देखो, टच पैड पे ये जलने वाला निशान आ गया है, ठीक है। ये क्यों आया, जब हम यूज़ करते हैं ऐसे ऐसे टच पैड ना, उस समय माउस था नहीं और पैसे उतने होते नहीं थे, ठीक है, तो ऐसे ऐसे करके यूज़ करते करते ये थोड़ा रंग इसका अलग है ना, इस वजह से ऐसे हो गया इसका, यहाँ से ऐसे कैसे करके मैंने इसमें काफ़ी कुछ किया है। ये मेरे को पड़ा था कुछ बत्तीस हज़ार रुपये का दो हज़ार बारह में, और इसके specification से दो जी बी रैम था उस समय इसमें, और डी डी आर थ्री, दो, दो G B D D R three था, पाँच सौ जी बी की हार्ड डिस्क थी, ठीक है। तो ये स्पेसिफिकेशन थे। और बाद में मैंने दो या तीन साल बाद शायद इसका आ, जो रैम है वो बढ़वाया था, दो साल बाद आई थिंक सो, दो जी बी से चार जी बी करवाया था, ठीक है, बिकॉज थोड़ा सा ज़्यादा स्लो चल रहा था सिस्टम। धीरे धीरे हार्ड डिस्क जो होती है ना वो डिग्रेड होती ही है, तो मैंने बताया, बताऊंगा क्या किया मैंने। और ये मतलब कैमरा वैमरा सब कुछ सही था इसमें, बिल्ड मतलब इसकी स्क्रीन भी कई बार मेरे से फूटी थी, दो से तीन बार मैंने इसकी स्क्रीन भी चेंज करवाई है, कीबोर्ड ख़राब हुआ था कीबोर्ड चेंज कराया है, टच पैड इसका ख़राब ही था। टच पैड जब मैंने अभी ये अपना नया laptop लिया था ना, प्राइमरी laptop जो अभी यूज़ करता हूँ, उससे पहले ये टच पैड इसका ख़राब हो चुका था, ठीक है। ये टच पैड इसका काम नहीं करता था, मैंने ही ऐसे तार वार खोले थे। और इसमें मैंने ना ये laptop को मैंने लाइक इतना यूज़ किया है, इसमें मैंने एडिटिंग सीखी है, इसमें मैंने सारा कुछ सीखा है, दैट इज़ एडिटिंग सीखी है, एडोब प्रीमियर प्रो इसमें इंस्टॉल किया था, एडोब प्रीमियर प्रो से मैंने स्टार्ट किया था, ऐसी ही नॉर्मल एडिटिंग जो अभी करता हूँ वो इसी से सीखी थी। उसके बाद क्या नाम है, प्रोग्रामिंग वगैरह सब कुछ इससे करता था, सी लैंग्वेज हो गया अपना, वी एस कोड वगैरह सब कुछ इसमें बहुत स्मूथ, बहुत अच्छा चलता था। बहुत ज़्यादा तो नहीं कहूँगा, उस समय जब यूज़ करता था ना उस समय लगता था हाँ स्मूथ चल रहा है। फिर धीरे धीरे laptop लाइक कुछ साल हो गए, दैट इज़ 2017 में laptop ख़राब हो गया था। 2012 से लेके 2017 मैंने पाँच साल के आसपास इसको यूज़ किया था। और अभी देखो शाइन देखो इसकी, अभी भी वैसी नई वाली शाइन है। मैं इसको बहुत संभाल के रखा था, अभी भी बहुत संभाल के रखा हुआ, बस ये चलता नहीं है, इसको बनवाना है बिकॉज इसमें थोड़ा मदरबोर्ड का इशू हो गया है, दैट इज़ मदरबोर्ड ख़राब हो गया। तो मैंने सोचा मदरबोर्ड पता किया था तो मदरबोर्ड ही इसमें शायद पूरी चेंज करवानी पड़ेगी, इसीलिए मैं ऐसे ही रख दिया इसको। और फिर आती है बात, और इस laptop पे मैंने ना मतलब कोडिंग वगैरह सीखी है, काफ़ी कुछ सीखी है, नोड जे एस हो गया, उसके बाद जावा स्क्रिप्ट हो गया, उसके बाद ये सारी चीज़ें। फिर एक साल जब मेरा laptop ख़राब हो गया था, ये वाला डेल वाला, तो एक साल मैंने अपने दोस्त का laptop यूज़ किया था जो मेरा रूममेट था बेसिकली हॉस्टल के समय, और उसका laptop मैंने बहुत, उसके laptop में मैं एडिटिंग की है, ठीक है। उस समय laptop लगभग छः सात महीने तक मेरे पास कुछ नहीं था, तो उस समय वैसे वैसे ही करता था। फिर 2018 में ये मेरा फर्स्ट gaming laptop मैंने लिया, ठीक है, ये laptop दैट इज़ आसूस का TUF Gaming, ठीक है, फर्स्ट gaming laptop मेरा ये है। तो ये यहाँ पे, यहाँ पे आसूस के लोगो वगैरह ये थोड़ा सेक्सी सा लगता है, अलग सा लगता है। और यहाँ पे जब मैं ऑन करता हूँ ना तो ये लाइट जलती है यहाँ पे, तो ये देखो ये लाइट, ये लाइट है बेसिकली जो बैकलिट करके जलती है। इसमें दो सौ छप्पन G B S S D है, आर जी बी कीबोर्ड है, और बहुत ही स्मूथ, बहुत ही प्यारा laptop है। देखो अभी मैंने स्टार्ट किया और ये खुल भी गया, ठीक है। यू मैंने बेसिकली अपना ये खोल के रखा हुआ था तो वही खुल गया। इस पर मैंने सारा कुछ सीखा हुआ है, ठीक है। स्टार्टिंग फ्रॉम लाइक इसमें मैंने एडिटिंग बहुत अच्छे लेवल तक सीखी है। फोटोशॉप इससे स्टार्ट किया था, फोटोशॉप सीखा है। उसके बाद एडोब ऑडिशन जो कि ऑडियो के लिए होता है, ऑडियो मॉडुलेशन थोड़ा बहुत करता हूँ मैं। इस वीडियो में भी आपको थोड़ा बहुत वो करना पड़ता है, ठीक है, जो क्योंकि कई पिच बहुत ऊपर होते हैं, कई पिच बहुत नीचे होते हैं, तो उसको मॉडुलेट करना पड़ता है, नॉर्मलाइज करना पड़ता है। तो वो सारी चीज़ें मैंने इस laptop पर सीखी है।
दैट इज़ इसमें बेसिकली इसका मैं स्पेसिफिकेशन आपको बताता हूँ। स्पेसिफिकेशन इसके बहुत अच्छे हैं। आ, अभी तो मैंने इसका रैम बढ़वाया है, इसमें मैं बताता हूँ क्या क्या है। पहली चीज़ तो दैट इज़ पहली चीज़ आ, ये मेरा Asus TUF Gaming, ये मेरे को पड़ा था सत्तर हज़ार रुपये का। आ, तब मैंने लिया तो 2018 में, जब मैं I think so second year, हाँ सेकेंड ईयर ख़त्म हुआ था मेरा, उसके बाद ही लिया था। और 2018 उस समय था। आठ जी बी का D D R four RAM इसमें था उस समय। अभी मैंने इसका आठ जी बी लास्ट ईयर इसका बढ़वाया है, आठ जी बी और बढ़वाया है। दैट इज़ इसका अभी सोलह G B D D R four RAM है, ठीक है। डी डी आर फोर सोलह जी बी रैम है, बहुत स्मूथ चलता है। बिकॉज डी डी आर जब इसमें एट जी बी रैम बस था ना, तो जब मैं एडोब प्रीमियर प्रो जब यूज़ करता था ना, एडोब प्रीमियर प्रो, तो प्रॉब्लम ये आती थी ना कि अगर आप एडोब प्रीमियर प्रो तो इसको मिनिमम एक रैम चाहिए होती है, हर एप्लीकेशन को मिनिमम एक रैम चाहिए होती है। तो एडोब प्रीमियर प्रो को चाहिए रहती थी आठ जी बी मिनिमम रैम, जो कि मेरा सिस्टम का आठ जी बी पूरा रैम ले लेता था। उसके साथ आप गूगल क्रोम वगैरह नहीं चला सकते हो, ठीक है। तो उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आती थी मेरे को और थोड़ा लैग करता था उस समय। तो मैंने लाइक जब मैंने थोड़ी बहुत अर्निंग स्टार्ट की तो उस समय मैंने अपना laptop लाइक ये अपग्रेड करा लिया, अपना रैम, जो मेरे को आई थिंक सो चौबीस सौ या पच्चीस सौ के आसपास पड़ा था, मेरे को एग्जैक्ट नहीं याद है, लाइक इसी के आसपास था, तीन हज़ार के आसपास ही पड़ा था। लास्ट ईयर की बात है। तो आठ जी बी मैंने इसके सर्विस सेंटर से ही चेंज करवाया था D D R four RAM, ठीक है। तीन आई थिंक जो छब्बीस सौ मेगा हर्ट्स का है, छब्बीस सौ मेगा हर्ट्स फ्रीक्वेंसी है इसकी, तो वही चेंज करवाया था, ठीक है। डुअल चैनल जब हो जाता है रैम ना तो और बढ़िया चलता है, लाइक जब डुअल चैनल और सेम जब भी आप laptop की एक टिप देता हूँ यहाँ पे, जब भी आप laptop का रैम इंक्रीज कराने जा रहे हो ना, ऐसे देखना जो आपके laptop में पहले पुराना रैम है, जो पुराना रैम है ना उसकी फ्रीक्वेंसी और आपके laptop जो नया लगवाने जा रहे हो तो ज़्यादा हो या तो उसके बराबर हो, ठीक है। उसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होनी चाहिए या तो बराबर होनी चाहिए। अगर कम की लगवाओगे ना तो आपका जो आप सोच रहे हो ना परफॉर्मेंस बढ़ने का, वो बढ़ने के बजाय घट जाएगी, ठीक है। तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना जब भी आप नया ये लगवाने जा रहे हो। मैंने भी रिसर्च किया था, वहीं से मेरे को पता चला बेसिकली, तो मैंने सोचा कि हाँ बता दी जाए। उसके बाद इसमें आई फाइव एट जेन है और eight gen S S D दो सौ छप्पन जी बी है, एक टेराबाइट इसमें हार्ड डिस्क है। एस एस डी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है आज के ज़माने में। अगर आप laptop लेने जा रहे हो, पहली चीज़ तो आप एस एस डी रखो ही रखो laptop में, खोजो जब भी खोजो, जो एप्पल के laptops होते हैं ना उसमें एस एस डी ही होती है बस, उसमें हार्ड डिस्क नहीं होते हैं, laptop में एस एस डीज़ होते हैं, तभी वो सिस्टम्स बहुत फास्ट चलते हैं। ये laptop भी लाइक जब मैंने 2018 में लिया था ना, तभी भी ये चार से पाँच सेकंड में ऑन हो जाता था। आज भी ये laptop चार से पाँच सेकंड में आराम से ऑन हो जाता है और भी कम समय लगता है। अभी मैंने ऑन करके दिखाया था आपको कि हाँ मैंने टैप किया, लाइट जली और इधर से ऑन हो गया। लाइक चार सेकंड बेसिकली लमसम चार से पाँच सेकंड लगता है ऑन होने में। और वहीं अगर मैं हार्ड डिस्क की बात करूँ, पुराना जो मेरा laptop था वो नया पे तो बहुत अच्छा चलेगा, फिर जब धीरे धीरे पुराना होता जाएगा ना तो उसकी परफॉर्मेंस जो है ना डिग्रेड होने लगती है, धीरे धीरे परफॉर्मेंस कम होगी। उसके बाद फिर धीरे धीरे चीज़ें ऐप्स वगैरह स्लो चलने लगेंगे। बिकॉज जो हमारी हार्ड डिस्क होती है ना, ये थोड़ा <laughs> ये थोड़ा पढ़ाने वाली वीडियो बन गई है, लेकिन ठीक है, ये थोड़ा पता लगना चाहिए जो भी देख रहे हो। तो हार्ड डिस्क जो होती है ना, उसमें मूविंग पार्ट्स होते हैं, मैकेनिकल पार्ट्स होते हैं जो मूव करते रहते हैं, मैग्नेटिक डिस्क होती है बेसिकली। लेकिन जो एसएसडी होती है ना, उसमें कोई मूविंग डिस्क नहीं होती है। जैसे हमारा पेन ड्राइव होता है ना, समझ सकते हो, ऐसे रैम या पेन ड्राइव देखा होगा, तो उसको बस वैसे प्लग करना रहता है, वैसे ही वो छोटा सा इतना बड़ा सा होता है एसएसडी, वो बस प्लग कर दो, वो सिस्टम रेडी टू प्ले है, ठीक है, कुछ और नहीं लगाने की जरूरत है। तो उससे काफ़ी स्मूथ, अगर कोई किसी का laptop है बहुत धीरे चल रहा है तो एसएसडी में अपग्रेड कर सकता है। छः हज़ार सात हज़ार का मेरे को थिंक आई थिंक सो दो सौ छप्पन जी बी का एसएसडी पड़ता है। और सी ड्राइव में जब आप सी ड्राइव में जाओगे ना laptop के सी ड्राइव में, तो बेसिकली सी ड्राइव में ही विंडोज़ जिसमें इंस्टॉल रहती है उसी में सारा कुछ होता है, ठीक है। ये मेरा सी ड्राइव जो है ना, सी ड्राइव के अंदर ही आपका विंडोज़ इंस्टॉल होती है और वही आपका एसएसडी होता है, ठीक है। तो इस वजह से थोड़ा सा सिस्टम बढ़िया चलता है। तो इसमें G T X one zero seven zero T I है, वन जीरो फाइव जीरो या seven zero seven zero I think so T I है, और चार जी बी का ग्राफिक कार्ड है इसमें। काफ़ी अच्छा, बहुत स्मूथ चलता है। मैंने इसमें इतनी गेमिंग की है, इतनी गेमिंग की है मैंने, लाइक जब मैंने लिया था ना, तो देखो वी एस कोड वगैरह तो बहुत स्मूथ चलता है। वी एस कोड हो गया आपका, आपके क्या नाम है एनाकोंडा, उसके बाद जुपिटर नोटबुक, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा स्मूथ चलती हैं, बहुत अच्छी चलती हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया चलती है, ठीक है। उसके बाद आपका हो गया ये, ठीक है, गेमिंग मैंने बहुत की है, दैट इज़ फार क्राई के सारे पार्ट्स खेले हैं, एसेसिन क्रीड के काफ़ी पार्ट्स खेले हुए हैं। उसके बाद फीफा का मेरे को बहुत शौक है, फीफा मैंने खेला हुआ है इस पर काफ़ी। अभी भी शायद आपको स्क्रीन पे आ, हाँ ये फीफा 19 अभी भी है, ये देख लो यहाँ पे <laughs> दिख नहीं रहा होगा बेसिकली, ठीक है। फीफा 19 अभी भी इंस्टॉल्ड है मेरे में, मैं खेलता हूँ, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा चलता है, बहुत स्मूथ चलता है, ठीक है। तो ये फ़ायदा हो जाता है आपको gaming laptop का, थोड़ा फ़ायदा ये होता है ना कि परफॉर्मेंस आपको बहुत हाई एंड मिलती है। बट मैं ये कहूँगा आपको स्टार्टिंग में gaming laptop की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अभी स्टार्ट कर रहे हो, कॉलेज डेज में स्टार्ट कर रहे हो कोई भी चीज़, कोडिंग स्टार्ट कर रहे हो, गेमिंग स्टार्ट कर रहे हो, कुछ भी स्टार्ट कर रहे हो करियर में कुछ भी, तो आप बेसिक laptop के साथ तीस चालीस हज़ार laptop के साथ आराम से स्टार्ट कर सकते हो। आजकल gaming laptop भी चालीस पचास हज़ार के आसपास स्टार्ट हो जाते हैं। ये मेरा सत्तर हज़ार का पड़ा था और इसमें काफ़ी चीज़ें हैं, लाइक आर जी बी लाइटनिंग है, ये कीबोर्ड वगैरह लाइटनिंग है, ठीक है, जैसे देख सकते हो लाइटनिंग वगैरह अलग अलग चेंज होता रहता है अपने आप। उसके बाद आपको इसमें कूलिंग वगैरह का सिस्टम मिलता है, काफ़ी अच्छा वो भी है। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद मैं अपने ऑफिस laptop की बात करता हूँ जो इधर रखा हुआ है बेसिकली, ये मैं दिखाता हूँ ऑफिस laptop अपना, इसको थोड़ा सा किनारे कर देते हैं। तो अभी ये मेरा ऑफिस laptop है बेसिकली, और ये एचपी का प्रोबुक है, एचपी का प्रोबुक जी फाइव है ये। और इसका रेट तो मेरे को नहीं पता है, बट मैंने मतलब एग्जैक्टली मैंने खरीदा तो है नहीं तो रेट पता होगा, बट मैं लमसम बता दूं ये कुछ सिक्सटी थाउजेंड का पड़ता है आपका प्रो, सॉरी ये प्रोबुक जी सेवन है, जी सेवन, जी फाइव नहीं है, जी सेवन ही है। और यहाँ पे लिखा हुआ है इसका मॉडल नंबर वगैरह, वो भी मैंने अभी देखा है, मैं मुझे पहले पता नहीं था बेसिकली, अभी देखा है थोड़ी देर पहले। तो जी सेवन है ये, और इसमें लाइक ये काफ़ी हल्का है, मतलब ऐसे है ना, आप ऐसे करके लेके इसको कैरी कर सकते हो, ठीक है। सिल्वर कलर का है, काफ़ी हल्का और काफ़ी लाइट वेट है। और ये मेरे को लाइक मेरे को कंपनी की तरफ से मिला था जब मैंने ज्वाइन किया था उस समय मिला था, और ये कोई मेरा laptop नहीं है, कंपनी का laptop है, ठीक है। तो ये चीज़ मेंशन कर देता हूँ, लोगों ने कहा था इसी वजह से मैं बता रहा हूँ इसकी specifications. इसमें सोलह जी बी रैम है और विंडोज़ एंटरप्राइज है। एंटरप्राइज बेसिकली जितनी भी कंपनीज होती हैं, जो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में अगर आप हो या किसी भी फील्ड में हो, अगर आपको कंपनी की तरफ से laptop मिलता है तो आपको एंटरप्राइज ही मिलेगा, ठीक है। उसमें विंडोज़ एंटरप्राइज ही रहेगा। इसका मैं शायद सिस्टम ऑन ही होगा, इसको मैं मोस्टली ऑन ही रखता हूँ because इसमें शटडाउन का ऑप्शन नहीं है फिलहाल, ठीक है। इस वजह से मैं खोल के नहीं दिखा रहा हूँ because खोल के दिखा नहीं सकते हैं, थोड़े कंप्लाइंस वगैरह इशू हो जाते हैं। उसके बाद कंपनी के बारे में ऐसे खुल के बात नहीं कर सकते हैं चीज़ों के बारे में, because these are security, ठीक है। तो ऐसे हार्डवेयर की तरह ऐसे बाहर से दिखा सकते हैं, अंदर से नहीं दिखाऊंगा। तो ये सारी चीज़ें। और इसमें पाँच सौ जी बी की हार्ड डिस्क है, एस एस डी नहीं है इसमें, हार्ड डिस्क है, because S S D की या हार्ड डिस्क की भी ऐसा ज़रूरत नहीं पड़ती है, because इसको जब खोलते हैं ना तो क्लाउड के थ्रू इसको कनेक्ट करना पड़ता है, उसके बाद क्लाउड के थ्रू यहाँ से यूएस की मशीन हम लोग एक्सेस करते हैं, ठीक है, मतलब बाहर की मशीन एक्सेस करते हैं, तो ज़रूरत नहीं पड़ती है एज सच। और काफ़ी सही laptop है, D D R four obviously इसमें है, और ग्राफिक कार्ड की ज़रूरत नहीं है इसमें, आई फाइव टेन जनरेशन है, आई फाइव टेन जनरेशन इसमें है। तो यही सारी चीज़ें। ये मेरी दुकान है जो, <laughs> ठीक है, ये यहाँ पे ये laptop हो गया, ये laptop हो गया, और भी मॉनिटर्स वगैरह हैं, कीबोर्ड्स वगैरह, वो मैं वर्क फ्रॉम होम वाले वीडियोस में दिखाने वाला हूँ कि मैं अपने वर्क फ्रॉम होम सेटअप के लिए क्या-क्या चीज़ यूज़ करता हूँ, या अपने एडिटिंग वगैरह के लिए, दोनों के लिए मेरे को काम आ जाती है, तो मेरे को थोड़ा फ़ायदा हो जाता है उस चीज़ का। तो ये सारी वीडियो थी, आपको अच्छी लगी हुई वीडियो, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। gaming laptop अगर लेना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे, Monitor के लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन में है। काफ़ी अच्छा Monitor है, फुल एच डी Monitor मैं दिखा दूंगा अगली वीडियो में जब मैं वर्क फ्रॉम होम की वीडियो बनाऊंगा, सारा कुछ आपको दिखा दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इन्फॉर्मेशन के साथ। तो यही सारी चीज़ें थी, आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना यार, व्लॉग ऐसे ही बढ़ाते रहो, और ऐसे इंफॉर्मेटिव व्लॉग्स आने वाले हैं, इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग व्लॉग्स मेरे से रिलेटेड, मेरी चीज़ों से रिलेटेड, software इंजीनियरिंग से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है आपके इस, इस चैनल पे क्लियर होने वाले हैं। तो चलो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, लाइक कर देना वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।